नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनीष शर्मा और स्वागत है आपका आपके अपने चैनल shining india पर। दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं, मध्यप्रदेश को भारत का दिल भी कहा जाता है। मध्यप्रदेश विभिन्न प्रकार के बड़े और छोटे जलाशयों का घर है, जिसके ऊपर कई बांधों का निर्माण किया गया है, जो न केवल आवश्यक संसाधन प्रदान करते हैं बल्कि मनोरंजन के अवसर भी हमें देते हैं। तो आइए जानते हैं मध्यप्रदेश में बने 10 सबसे बड़े बांधों की जानकारी। हम वीडियो की शुरुआत करें दोस्तों, उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि हम ऐसे ही वीडियो आपके लिए बनाते रहते हैं। नंबर 1, तवा बाँध होशंगाबाद। तवा बांध मध्यप्रदेश के होशंगाबाद ज़िले में स्थित है। यह बांध तवा नदी पर बनाया गया है। यह बांध सिंचाई और जल विद्युत उत्पादन के लिए पानी उपलब्ध कराने के उद्देश्य से बनाया गया था। बांध और इसका जलाशय आसपास की कृषि भूमियों के लिए महत्वपूर्ण जल संसाधन के रूप में काम करता है। इसके अलावा बांध और इसके आसपास के क्षेत्र लोकप्रिय पर्यटन स्थल भी हैं। नंबर 2, गांधीसागर बाँध मंदसौर। गांधीसागर बांध मध्यप्रदेश के मंदसौर जिले में स्थित एक सिंचाई वाला बांध है। इसे सन 1960 के दशक में सिंचाई, पन बिजली उत्पादन और बाढ़ नियंत्रण के उद्देश्य से बनाया गया था। बांध एक बड़ा जलाशय बनाता है, जिसे गांधी सागर झील के रूप में जाना जाता है, जो पर्यटन के लिए एक लोकप्रिय स्थान है और अपनी प्राकृतिक सुंदरता के लिए विख्यात है। नंबर 3, ओंकारेश्वर बाँध खंडवा। नर्मदा नदी पर बना यह बांध आसपास के क्षेत्रों को सिंचाई और पेयजल प्रदान करता है तथा पिकनिक और नौका विहार में भी एक लोकप्रिय स्थान है। ओंकारेश्वर एक धार्मिक स्थान भी है, जहां 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक स्थित है। नंबर 4, इंदिरा सागर बाँध खंडवा। इंदिरा सागर बांध भारत के मध्यप्रदेश के खंडवा में स्थित नर्मदा नदी पर बना एक बहुउद्देशीय बांध है। यह सन 1980 के दशक में बनाया गया था और यह भारत के सबसे बड़े बांधों में से एक है। बांध का निर्माण जल भंडारण, पन बिजली उत्पादन और सिंचाई के उद्देश्य से किया गया था। इस बांध के आसपास का क्षेत्र काफ़ी मनमोहक है।
नंबर 5, बरगी बाँध जबलपुर। बरगी बाँध मध्यप्रदेश के जबलपुर में नर्मदा नदी पर स्थित एक सिंचाई वाला बांध है। यह सन 1990 के दशक में बनाया गया था। यह बांध भारत के सबसे बड़े बांधों में से एक माना जाता है। बांध एक बड़ा जलाशय बनाता है जिसे बरगी जलाशय के रूप में जाना जाता है, जो 5 लाख हेक्टेयर से भी अधिक भूमि को पानी प्रदान करता है। यह क्षेत्र का एक लोकप्रिय पर्यटन स्थल भी है। नंबर 6, बड़ी झील भोपाल। बड़ी झील, जिसे भोजताल के नाम से भी जाना जाता है, यह झील मध्यप्रदेश की राजधानी भोपाल में स्थित है। यह भारत की सबसे पुरानी मानव निर्मित झीलों में से एक है, जिसे 11वीं शताब्दी में राजा भोज के द्वारा शहर को पानी उपलब्ध कराने के उद्देश्य से बनाया गया था। आज अपर लेक भोपाल के लोगों के लिए पीने के पानी के स्रोत के साथ साथ एक लोकप्रिय पर्यटन स्थल और मनोरंजन क्षेत्र के रूप में भी काम कर रहा है। नंबर 7, हलाली बाँध रायसेन। भोपाल से लगभग 39 किलोमीटर की दूरी पर हलाली बांध मध्यप्रदेश के रायसेन जिले के खोहा गांव में स्थित एक मानव निर्मित जलाशय है। यह भोपाल के पास प्रसिद्ध स्थलों में से एक है। इस बांध का निर्माण बेतवा नदी की सहायक नदी पर किया गया है। नंबर 8, तिघरा बाँध ग्वालियर। तिघरा बांध मध्यप्रदेश के ग्वालियर में स्थित एक गुरुत्वाकर्षण वाला बांध है। यह आसपास के क्षेत्र में सिंचाई और पानी की आपूर्ति के उद्देश्य से शंख नदी पर बनाया गया था। यह बांध ग्वालियर शहर को पीने का पानी और आसपास की कृषि भूमि को सिंचाई की सुविधा उपलब्ध कराता है। यह एक लोकप्रिय पर्यटन स्थल है जिसकी सुंदरता देखते ही बनती है। नंबर 9, मड़ीखेड़ा बाँध शिवपुरी। मड़ीखेड़ा बांध मध्यप्रदेश के शिवपुरी में स्थित एक बांध है जिसे सिंध नदी पर बनाया गया था। इस बांध का निर्माण पानी की उपलब्धता करवाने तथा सिंचाई के उद्देश्य से करवाया गया था। यह बांध अपने मनमोहक नज़ारे के लिए भी प्रसिद्ध है। नंबर 10, Machagora बाँध छिंदवाड़ा। Machagora बांध मध्यप्रदेश के छिंदवाड़ा जिले की चौरई तहसील में स्थित है। यह बांध छिंदवाड़ा से लगभग 32 किलोमीटर की दूरी पर बना है। यहाँ आकर आपको सूर्यास्त का बेहद खूबसूरत नज़ारा देखने को मिलता है जो बहुत ही मनमोहक होता है। यह बांध पेंच नदी पर बना है जो छिंदवाड़ा सिवनी हाईवे से करीब 8 किलोमीटर दूर है।
तो दोस्तों ये थे मध्यप्रदेश के 10 बड़े बांध। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद और आभार। जय हिंद, जय भारत, जय मध्य प्रदेश।